यहाँ पे हम गणित का एक प्रश्न हल करेंगे। चलिए सबसे पहले प्रश्न को पढ़ते हैं। रेखा x बटे तीन प्लस वाई बटे चार इक्वल टू वन दोनों अक्षों पर कटे हुए अंतःखंड की लंबाई बतानी है। तो अंतःखंड क्या होते हैं? जैसे ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस है, कोई रेखा ऐसे जा रही है तो एक्स पे जो अंतःखंड होगा वो इस दूरी को हम कहते हैं जिसको हम ए मान लेते हैं, और वाई पे जो अंतःखंड होगा वो इस दूरी को कहेंगे जिसको हम बी मान लेते हैं। प्रश्न में हमें इक्वेशन दिया हुआ है। अंतःखंड के लिए जो इक्वेशन होता है x बटे ए प्लस वाई बटे बी इक्वल टू वन होता है। क्वेश्चन में हमको दिया है x बटे तीन प्लस वाई बटे चार इक्वल टू वन। तो यहाँ ए से तीन को कंपेयर कर देंगे और बी से हम चार को कंपेयर कर देंगे। तो यहाँ हमारा आ जाएगा ए बराबर तीन और बी बराबर चार। और ए मान होता है हमारा एक्स वाले अंतःखंड का और बी मान होता है हमारे वाई वाले अंतःखंड का, यानी हमारा जो कोऑर्डिनेट आएगा वो तीन और चार आएगा। तो यहाँ पे आप देख लीजिए तीन और चार कहाँ आ रहे हैं, तो तीन और चार का क्रम हमारा पहले वाले ऑप्शन में आ रहा है, यानी पहला वाला ऑप्शन हमारा यहाँ सही होगा।